Hello everyone, welcome back to NCERT Dhamaka 98। और आज की इस वीडियो में हम class 9 Hindi क्षितिज बुक के चैप्टर नंबर 6 Premchand ke phate jute के अन्य पाठ्येतर Most Important लघु उत्तरीय प्रश्न करने जा रहे हैं और आपके एग्जाम में इन क्वेश्चंस के आने की पॉसिबिलिटी काफ़ी ज़्यादा है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन की ओर। लेखक की दृष्टि प्रेमचंद्र के जूते पर क्यों अटक गई? इसका उत्तर क्या होगा? लेखक ने देखा कि प्रेमचंद ने जिस जूते को पहनकर फोटो खिंचाया है उसमें बड़ा सा छेद हो गया है। इससे प्रेमचंद की उंगली बाहर निकल आई। प्रेमचंद ने इस फटे जूते को ढकने का प्रयास भी नहीं किया। इसके बाद हम देखेंगे प्रश्न नंबर सेकंड, फोटो खिंचाने की अगर यह पोशाक है तो पहनने की कौन सी होगी के आधार पर प्रेमचंद की वेशभूषा के बारे में लिखिए। इसका उत्तर होगा, प्रेमचंद ने मोटे कपड़ों का कुर्ता धोती पहन रखा था, उसके सिर पर वैसी ही टोपी थी, उसके फटे जूते से उंगली दिख रही थी। ऐसी ही अत्यंत साधारण वेशभूषा में उन्होंने फ़ोटो खिंचाया था। और साथ के साथ हम आपको बता दें इसका मतलब क्या हुआ हमारे यहाँ पर। लेखक ये सोच रहा था कि अगर ये फ़ोटो इस वेशभूषा में खिंचा रहा है तो रहता कैसे होगा ये, क्योंकि फ़ोटो खिंचाने के लिए लोग अच्छे कपड़े पहन के लाते हैं। लेकिन तभी लेखक को याद आता है कि ये तो एक से कपड़े पहनता है, इसके अदल बदल करके कपड़े नहीं पहनता है। इसके बाद प्रश्न नंबर थ्री देखेंगे। इसमें बोला है प्रेमचंद ने अपने फटे जूते को ढकने का प्रयास क्यों नहीं किया होगा? इसका उत्तर है प्रेमचंद्र दिखावा और आडंबर से दूर रहने वाले व्यक्ति थे। उन्हें सादगीपूर्ण जीवन पसंद था। वे वास्तव में जैसे थे वैसे ही दिखाना चाहते थे, इसलिए प्रेमचंद्र ने अपने फटे जूते को छिपाने का प्रयास नहीं किया गया होगा। इसके बाद प्रश्न नंबर फोर देखेंगे। प्रेमचंद के चेहरे पर कैसी मुस्कान थी और क्यों? प्रेमचंद के चेहरे पर अधूरी मुस्कान थी। इसका कारण यह था कि प्रेमचंद्र महान साहित्यकार होकर भी अभावग्रस्त जिंदगी जी रहे थे। अभावों में उनकी मुस्कान खो गई थी। फोटोग्राफर के कहने पर भी वे ठीक से जल्दी से मुस्कुरा ना पाए और मुस्कान अधूरी रह गई। प्रश्न नंबर फाइव, अगर यह कितनी बड़ी ट्रेजडी है, लेखिका ने लेखक ने लेखिका ने ऐसा किस संदर्भ में कहा? इसका उत्तर होगा, लेखक ने देखा कि युग प्रवर्तक उपन्यास सम्राट जैसे भारी भरकम विशेषणों के विभूषित साहित्यकार के पास फोटो खिंचाने के लिए भी अच्छे जूते नहीं होने को बड़ी ट्रेजडी कहा है। उसने महान साहित्यकार की अभावग्रस्तता के संदर्भ में कहा है। प्रश्न नंबर सिक्स देखेंगे। जूता हमेशा कीमती रहा है, ऐसा कहकर लेखक ने समाज के किस विसंगति का प्रकाश डाला है? जूता धन और वन का बल का प्रतीक है। जूता समाज में सदा ही आदर पाता आया है, अर्थात गुणवान व्यक्ति को भी धनवानों के सामने कमतर आंका गया है। धनवानों ने ज्ञानी व्यक्तियों को भी झुकाने पर विवश कर दिया है। समाज की विसंगति है, यानी कि धन ही सबसे बड़ी चीज़ है। यहाँ पे बताया गया है कोई व्यक्ति कितनी भी नॉलेज रखता हो उसको हमेशा झुका दिया गया है। इसके बाद प्रश्न नंबर सेकंड सेवन, लेखक ने अपने जूते को अच्छा नहीं मानता, वह अच्छा दिखाता है, क्यों? देखिए, लेखक का जूता ऊपर से अच्छा दिखा दिखता है पर अंगूठे से नीचे का तला फट गया है। उसका अंगूठा ज़मीन से रगड़ खाता है और पैनी मिट्टी से रगड़ कर लहूलुहान यानी खून भी निकल जाते हैं। ऐसे तो एक दिन पंजा ही छिल जाएगा, इसलिए वह अपने जूते को अच्छा नहीं मानता। प्रश्न नंबर एट, प्रेमचंद का जूता फटने के प्रति लेखक ने क्या क्या आशंका प्रकट की है? उत्तर होगा, प्रेमचंद का जूता फटने के प्रति लेखक ने दो आशंकाएं प्रकट की हैं। पहला, बनिए के तंगादे से बचने के लिए मील दो मील का चक्कर प्रतिदिन लगाकर घर पहुंच पहुंचना। दूसरा, सर्दियों में सर्दियों से परत दर परत जमी किसी चीज़ पर ठोकर मार मार कर जूता फाड़ लेना। प्रश्न नंबर नाइन, लेखक द्वारा कुंभन दास का उदाहरण किस संदर्भ में दिया गया है? लेखक का मानना है कि चक्कर लगाने से जूता फटता नहीं, घिस जाता है। इसकी पुष्टि के लिए ही उन्होंने कुंभदास का उदाहरण दिया। कुंभदान दास का जूता भी फतेहपुर सीकरी आते जाते घिस गया था। प्रश्न नंबर टेन, प्रेमचंद ऐसी वेशभूषा में फोटो खिंचाने को क्यों तैयार हो गए? पाठ के आधार पर लिखिए। प्रेमचंद्र मोटे कपड़े का कुर्ता, धोती और टोपी पहने हुए खिंचाने के लिए इसलिए तैयार हो गए होंगे, शायद उनकी पत्नी ने आग्रह किया होगा जैसे वे जिसे वो टाल नहीं पाए होंगे और अच्छा चल वही कहकर पत्नी के साथ फोटो खिंचाने बैठ गए होंगे। इसके बाद प्रश्न नंबर इलेवन, यदि अन्य लोगों की तरह प्रेमचंद भी फोटो का महत्व समझते तो क्या करते? यदि और की तरह प्रेमचंद भी फोटो का महत्व समझते तो वे इस तरह के अत्यंत साधारण कपड़े व फटा जूता पहनकर फोटो न खिंचाते। वे भी दूसरों की तरह फोटो खिंचाने के लिए औरों से कपड़े, जूते आदि उधार मांग लेते। प्रश्न नंबर टेन, लेखकों लेखक ने सदियों की परत दर परत कहकर किस ओर इशारा किया है? उत्तर है, लेखक ने सदियों की जमी परत दर परत कहकर समाज में फैली उन कुरीतियों, रूढ़ियों और बुराइयों की ओर संकेत किया है जो समाज में पुराने समय से चली आ रही हैं और लोग बिना सोचे समझे इन्हें अपनाए हुए हैं। इसकी जड़ें समाज में इतनी गहराई से जम चुकी हैं कि सरलता से दूर नहीं की जा सकती। इसी के साथ हमारे लघु उत्तरीय प्रश्न पूछते कंप्लीट होते हैं। अगर आप ये चाहते हैं कि क्लास नाइन्थ के चैप्टर फर्स्ट से लेकर एंड चैप्टर तक के most important MCQ, most important long question and short question आपको एक ही जगह मिल जाए तो डिस्क्रिप्शन में ली दी हुई लिंक के माध्यम से आप हमारी ई बुक परचेज कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।